रूस यूकरेन जंक के मद्ने नजर जिस तरह के हालाद बनते हुए नजर आ रहे हैं और जिस तरह से नैटो की दखल अंदाजी यूकरेन में बढ़ती हुई नजर आ रही है ये कई तरह के संकेत देती हुई दिख रही है प्रोफिसर संजय भारवाज आज हमारे साथ विदेश मामलों के जानकार है, प्रोफिसर सन्जय, जिस बात का आपने थोड़ी दिर पहले TV9 भारत पर्ष के शोवे जिक्र किया की यूक्रेन हाथ से निकलने वाला है, इसका क्या मतलब है, किस के हाथ से निकलने वाला है, किस के पास जाने वाला है? देखिए इस जंक्चर पर नाटो चीप का युक्रेन विजिट कई चिंता हैं कई तरीके के कल्कुलेशन दिखाता है पहली बात कि देखिए कि कोई भी कंट्री अगर वार में हैं तो दो तीन बाते साफ होती है कि कंट्री एक तो फ्रेंटियर बनाता है और एक बफर जॉन ब जोन और एक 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 फ्रेंटियर बन गया है अब सवाल क्या है कि बागबुत की लड़ाई के बाद अगला जो टार्गेट बनता हो कीव बनता है और कीव अगर खातम हो जाता है तो कहां पहुंच गया वह पहुंच गया बिल्कुल एक दम नाटो कंट्री के बॉर्डर बिल और अगर इसको प्रोलोंग करना चाहता है तो निश्चित रूप से रश्या आगे बढ़ेगा और जो फ्रंटियर है जो कॉंफ्लिक जोन है वह बिल्कुल इस यूरोप तक पहुंच जाएगा जिसको हम पॉलेंड और श्वीडन और यह सारे कंट्री में तो एक चिंता का विशे अब कैसे इसको नाटो चीफ और नाटो कंट्री इसको आगे बढ़ाता है यह अभी देखते हैं लेकिन निश्चित रूप से ओफेंस और काउंटर ओफेंस तयार हो चुका है और यह एक चिंता का विशे है नाटो के लिए और यही विजिट को दरसाता है यही वज